ओम नमः शिवाय। आइए सुनते हैं शिव महापुराण का तेरहवां अध्याय। यमदूतों से मुक्ति पाकर गुणनिधि भगवान श्री सदाशिव के पार्षद के साथ विमान पर चढ़कर शिव लोक को गया। यमदूतों ने जाकर सारा वृतांत यमराज से कहा, जिसे सुनकर यमराज ने कहा, जो व्यक्ति के गुणों का गान करता हो, छल से ही सही उसके पास बिल्कुल न जाओ। दूतों से यह कहकर यमराज ने भगवान श्री सदाशिव को प्रणाम करके कहा, आप मेरे इस अनजाने दोष को क्षमा कर दें। अब गुण निधि की कथा सुनिए। यमदूतों से मुक्ति पाकर जब गुणनिधि श्री शिवलोक को गया तो कुछ दिन तक वहां सब भोग कर वह कलिंग देश का राजा हुआ। कलिंग देश के पहले राज का नाम इंद्रमणि था। गुणनिधि ने उसके यहाँ आरिंदम के नाम से जन्म लिया। आरिंदम भगवान श्री सदाशिव का अनन्य भक्त था। महाराज इंद्र अपने पुत्रों से सदारता, धीरता तथा वीरता इत्यादि गुण देखकर उसे राज्य पाठ देकर आप तप करने के लिए चले गए। आरिंदम ने सिंहासन पर बैठने के साथ प्रजा को यह आज्ञा दी कि सब लोग शिवालयों में प्रतिदिन रात्रि को दीपक जलाया करें। यदि कोई इस आज्ञा को नहीं मानेगा, उसका सिर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। इस आज्ञा से राज्य भर के समस्त शिवालय प्रकाश से जगमगा उठे। राजा आरिंदम ने अपने न्याय में प्रजा को प्रसन्न किया। दीर्घ काल तक वह राज्य का सुख भोग कर शिव लोक को गया। हे नारद, शिव जी की थोड़ी सेवा भी बहुत फलदायक प्रमाणित हुई। यज्ञदत्त के पुत्र गुणनिधि का यह चरित्र जो सुनेगा, उसकी समस्त कामनाएं पूर्ण होंगी और उसको बड़ा संतोष प्राप्त होगा। अब तुम मेरे मानस पुत्र पुतत सत्य से विज्ञावा का जन्म हुआ, या जिसके यहाँ एक वैष्णव नाम का पुत्र हुआ था, जिसने भगवान श्री सदाशिव का अग्र किया। उसके अग्र तप को देखकर भगवान शंकर ने प्रकट होकर उसको साक्षात दर्शन दिए। भगवान शिव शंकर को देखकर वैष्णव ने कहा, प्रभु की कृपा भरा हाथ फेरने के साथ ही गुण निधि में दिव्य तेज अवलोकन करने की शक्ति आ गई। उसने भगवान श्री सदाशिव के साथ भगवती शिवा को देखा तो वह सोचने लगा कि गुणवती तथा रूपवती स्त्री कौन है जो अकारण ही मन को मोहित करती है। यह बड़ी से बड़ी सौभाग्यवती है, भगवान के इतने निकट रहती है। इसके माता पिता भी धन्य हैं जिन्होंने की ऐसी रूपवती कन्या को जन्म दिया है। इस प्रकार बार बार विचार करते हुए राजा वैश्रवण ने भगवती शिवा को कुदृष्टि से देखा। पार्वती जी की कुदृष्टि से देखते ही उसका बायां नेत्र फूट गया। भगवती शिवा ने भगवान श्री सदाशिव से कहा, वह कैसा तपस्वी और भक्त है जो कि मुझे कुदृष्टि से देखता है। भगवती शिवा की बात सुनकर भगवान श्री सदाशिव ने कहा, देवी, इस तपस्वी ने बड़ा उग्र तप किया है, इसलिए इसका अविश्वास करना ठीक नहीं। यह तुम्हारा पुत्र है, अतः यह तुम्हें क्रूर दृष्टि से नहीं देख सकता, अपितु यह तो तुम्हारी तपस्या की सराहना कर रहा था। अतः मैं इसे निधियों का स्वामी बनाऊंगा, गुहाइयों का ईश्वर होगा। इतना कहकर भगवान श्री सदाशिव ने वैश्रवण से कहा, वत्स, तुम क्या चाहते हो? जो इच्छा हो सो वर मांगो। मेरी आशीर्वाद से तुम वसुओं के स्वामी हो। पुत्र राजाओं के विद्याधरी के साथ किसनारों के स्वामी होंगे। इसके पश्चात हम तुम दोनों मित्र रूप से कैलाश पर जाकर निवास करेंगे। अब तुम भगवती शिवा के चरणों में नतमस्तक होकर क्षमा की याचना करो। यह तुम पर दया करके तुमको मानसिक पाप से मुक्त कर देंगी। इसके पश्चात उन्होंने भगवती श्री शिवा से कहा, पुत्र देवेश, अतस्विनी, इस अपने अंदाज पुत्र पर प्रसन्न हो। भगवान शिव की बात सुनकर अपना क्रोध शांत किया और कहा, पुत्र, अब से तुम मेरे पुत्र हुए। शिव की भांति मैं तुम पर दयालु हूँ। अब से तुम्हारा नाम कुबेर होगा। तुम्हारा स्थापित किया हुआ यह शिवलिंग सिद्धियों को देने वाला होगा और पूजन करने से पापों को नष्ट करके मोक्ष को देने वाला होगा। फिर भगवान श्री सदाशिव ने वैश्वेश्वर नामक स्थान में गुण निधि या वैश्रवण को कुबेर बनाकर प्रवेश करा दिया और स्वयं उसकी अलकापुरी नामक महानगरी के समीप ही अपना कैलाश नामक स्थान नियुक्त किया। वैश्रवण को वरदान प्रदान करके भगवती शिवा के साथ भगवान श्री सदाशिव अंतर्ध्यान हो गए। भगवान सदाशिव की कृपा से अनंत धन रत्नों के स्वामी हुए और अलकापुरी का राज्य प्राप्त करके शिव मित्र के नाम से प्रसिद्ध हुए। हे नारद, गुणनिधि की कथा मैंने तुमको विस्तार पूर्वक सुनाई है, जो सदा आनंद को देने वाली है और तनिक चेष्टा से महान आनंद देने वाली है। गुणनिधि के समान पापी भी बिना इच्छा के भूखे रहने पर शिवरात्रि का व्रत करने वाला समझा गया। भगवान सदाशिव के बराबर भला और कौन दयालु होगा।